So hello friends, welcome back to another new video. And दोस्तों अगर आप एक xiaomi device के यूजर से, पोको डिवाइस के यूजर से, या फिर दोस्तों अगर आप एक रेडमी डिवाइस के यूजर से, तो फाइनली दोस्तों आपके लिए काफ़ी बड़ी सरप्राइज गुड न्यूज़ है, क्योंकि दोस्तों अब आपके फ़ोन में xiaomi की तरफ से MIUI के अपडेट्स नहीं बल्कि एक फ्रेश न्यू OS के अपडेट मिलने वाले हैं, जिसका नाम रहने वाला है xiaomi की तरफ से Xiaomi Hyper OS। And इसी Xiaomi Hyper OS का फ्रेश न्यू कंट्रोल सेंटर आज यहाँ पे रिवील हो चुका है। एंड अगर आपको अपने फ़ोन में अभी के अभी इस कंट्रोल सेंटर को इनेबल करना है सो काफ़ी क्विकली इनेबल भी कर सकते हैं। कहीं भी डिवाइस को रूट करने की जरूरत नहीं है, कोई भी थर्ड पार्टी एप्लीकेशन को भी इंस्टॉल करने की जरूरत नहीं है। काफ़ी क्विकली आप अपने फ़ोन में इस वाला नया कंट्रोल सेंटर को इनेबल कर सकते हैं। सो, कैसे इनेबल करना है आज के इस वीडियो में बताने वाला हूँ, तो इस वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखते रहिए। सो चलिए friends, without wasting time let get started. दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताना कि आपके पास कौन सा फोन है एंड आपके फोन में कौन सा वर्जन इंस्टॉल्ड है, कमेंट करके जरूर बता सकते हैं। सो फ्रेंड्स, काफ़ी समय के बाद यहाँ पे xiaomi की तरफ से MIUI के रिप्लेस करके यहाँ पे Xiaomi Hyper OS यहाँ पे अनाउंस हो चुका है। और ये जो न्यूज़ है हंड्रेड परसेंट रियल न्यूज़ है, जेन्युइन न्यूज़ है, क्योंकि यार xiaomi की जो प्रेसिडेंट है ली जून, उन्होंने ऑफिशियल यहाँ पे अनाउंसमेंट किया है। एंड Xiaomi Hyper OS का जो कंट्रोल सेंटर इस टाइप का आपका नया कंट्रोल सेंटर देखने को मिल जाएगा। हॉरिजॉन्टल मोड में दे सकते हैं, काफी बेटर आपको iOS style जैसा यहाँ पे कंट्रोल सेंटर मिल जाता है। एंड इसके लेफ्ट साइड में दे सकते हैं सारे के सारे आपको टॉगल्स देखने को मिल जाते हैं, जो कि ओल्ड कंट्रोल सेंटर में लेफ्ट साइड में कुछ भी देखने को नहीं मिलता था, पूरा का पूरा खाली कंट्रोल सेंटर देखने को मिलता था। सो पूरा का पूरा iOS style जैसा हमको यहाँ पे कंट्रोल सेंटर देखने को मिल जाता है, एक फ्रेश न्यू आपको ये देखने को मिल जाता है। एंड इसके अलावा दोस्तों Xiaomi HyperOS के और भी काफी सारे अमेजिंग फीचर्स है जो कि मैं आपको बाद में बताने वाला हूँ, लेकिन इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि कैसे आप अपने फोन में ये वाला फ्रेश न्यू कंट्रोल सेंटर कैसे इनेबल कर सकते हैं। तो इस new hyper OS control center को इनेबल करने के लिए आपके पास एंड्रॉइड 13 का सॉफ्टवेयर अपडेट इंस्टॉल होना काफी जरूरी है, क्योंकि जो कंट्रोल सेंटर है सिर्फ और सिर्फ यहाँ पे एंड्रॉइड 13 को ही सपोर्ट करता है। तो सिंपल मैं आपको एक APK file दे दूंगा जो कि सिस्टम यूआई प्लगइन की APK file है, जो कि मेरे व्हाट्सएप चैनल या फिर ऑफिशियल टेलीग्राम चैनल पे अवेलेबल है। सो टेलीग्राम चैनल से भी इस APK file को डाउनलोड करके इंस्टॉल कर सकते हैं या फिर अपडेट कर सकते हैं। एंड अपडेट करने के बाद या फिर इंस्टॉल करने के बाद सारे के सारे रिसेंट पैनल को क्लीन करना है। एंड उसके बाद आप चेकआउट करके देख सकते हैं आपके फ़ोन में भी इस टाइप का xiaomi का hyper OS का नया कंट्रोल सेंटर इनेबल हो जाएगा। बाकी जो फ्रेश न्यू वॉल्यूम पैनल है, सब वॉल्यूम पैनल भी आपको देखने को मिल जाएगा। इसके अलावा दोस्तों बात करेंगे कंट्रोल सेंटर में ही आपको ऊपर के साइड में यहाँ पे मीडिया कंट्रोल देखने को मिल जाता है। बाकी आपको जो वाईफाई, उसके बाद जो मोबाइल डेटा के टॉगल्स है ऊपर के साइड में हॉरिजॉन्टल मोड में देखने को मिल जाएंगे। ब्राइटनेस बार है, वॉल्यूम पैनल है, वो भी आपको यहाँ पे वर्टिकल देखने को मिल जाएगा। एंड्रॉइड ईस्टर एग्स मतलब कि स्मार्ट डिवाइसेस है वो भी आपको देखने को मिल जाएंगे।
एंड नीचे के साइड में जाएंगे तो आपको यहाँ पे नीचे के साइड में एडिट का बटन देखने को मिल जाएगा। सो जो भी टॉगल्स आपको डे टू डे लाइफ में इस्तेमाल कर रहे हैं, मतलब कि डेली यूज करना है, बस उनको यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। तो काफी फ्रेश हमको यहाँ पे नया कंट्रोल सेंटर देखने को मिल जाता है। सो अगर आपको अपने किसी भी फोन में इनेबल करना है, जैसे कि पोको का डिवाइस हो, xiaomi का डिवाइस हो या फिर रेडमी का डिवाइस हो, तो किसी भी डिवाइस में इस वाला नया कंट्रोल सेंटर को इनेबल कर सकते हैं। एंड दोस्तों अगर आपको Xiaomi HyperOS के बारे में और भी इंफॉर्मेशन चाहिए और भी नए फीचर्स के बारे में जानना है, तो आप चैनल को डेफिनेटली सब्सक्राइब करके रख सकते हैं। सो फ्रेंड्स आई होप कि आपको ये वीडियो पसंद आ चुका होगा। तो दोस्तों वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ एंड फिर मिलेंगे कुछ ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। तब तक के लिए thank you, bye bye, take care.